साल से इसकी खबरे अकबार के अंदर आ रही है सेक्स लेव बनाया जा रहा है वज़त किस तरह की बाते राजिस्तान के अंदर हो रही है भील वड़ा के अंदर लगातार तीन साल से खबरे आ रही है दूसरे राज्यों के अंदर विदेश के अंदर हमारी बेहन बेटियों को बेचा जा रहा है और इसकी पूरी जानकरी प्रशासन के पास है पुलीस के पास है सरकार इससे पूरी तरह जागरूख है इस बात से लेकिन फिर भी आपको ताज्योग होगा कि एक भी F.I.R. नहीं लिखी गई है सुनते हैं जब ये भी कि बंदी बनी हुई है पुलीस दबाव में आ जाती है किसके दबाव में आ जाती है किसका किसका शेय मिलावा है इस गिनोनी हरकत के लिए किसका शेय मिलावा है जाहसपूर मंडलगड वहाँ पर तो भीलवारा की ये चेतरे वहाँ तो सुनते हैं राष्ट्र राजमार्क के ओपर ये सब हरकते होती है फेक आधार कार्ड बना दी गए अगर पुलीस कहीं कोई इमानदार पुलीस वाला जब कोई एक्षन भी लेता है किसी को पकड़ भी लेता है तो फेक आधार कार्ड लेकर तुरंट आ जाते हैं पर क्यों नहीं उसके ओपर एक्षन लेतें गोधनामा हो जाता है एक्स्टेमपेपर हो जाता है जाता है कि गोध दे लिए इस की ओपर पैसप को कुणने लग रहा आट सालилась की बेटियों को वहाँ पर बेचा जा रहा है ुसी ने रगर उधर ले लिया गल्ती से उसके जर्मानें लगाय जाता है जब पैसा वापस नहीं दे पाता प्लाप गरीवी की ये थ स्थान में देखने को मिल रही और उसके herself हाट का एक गैर कानूनी संस्ता वहां पर आती है और जर्माना लगाती है जिर्माना अगर पे सिंह कर पाया वह पैसे दें पाया तो एजेंट आजाते हैं और एजेंट आकर ये पूरा का पूरा गोधनामा वहाँ पे स्टैंप पेपर पे करवाते हैं और लड़कियों को बेच दिया जाता है आपको ताज्यूब होगा और हम सब को एक साधारन इंसान को इस बात से शरमाएगी कि छोटी लड़किया जो आर्ट साधार हैं